नमस्कार दर्शको आज हम समश्ट्री अर्थशास्त्र के दूसरे अध्याए राष्ट्री आए का लिखांकन के विशे में अध्यान करेंगे राश्ट्री आय के लिखांकन को समझने के लिए हमें राश्ट्री आय से संबंदित कुछ महत्पूर्ण अवधारनाओं को समझना होगा सरपर्थम में यह समझना होगा कि हम राश्ट्री आय के लिखांकन करते समय किन वस्तूओं और सेवाओं को शामिल करते हैं वस्तुएं दो परकार की होती हैं अन्तिम वस्तुएं वा मध्यवर्ती वस्तुएं अन्तिम वस्तुएं या तो भोगता के दौरा उभोग के लिए खड़ी दिया जाती हैं जिनें उभोग वस्तुएं कहा जाता है या फिर अंतिम वस्तुएं उत्पादक के द्वारा भी खरी दिया सकती हैं जिनें हम पूंजी के द्वस्तुएं करते हैं वहीं दूसरी और जब हम अद्धे वर्ती वस्तुव की बात करते हैं तो ये वह वस्तुव होती हैं जो की उत्पादन की प्रक्रिया से अभी बाहर नहीं आई हैं और उन में अभी और मुल्ले समवर्दन होना बाकी है अत्वा इन्हें पुनर विक्रे के लिए बेचा जाना ह उधारन के लिए एक उद्योग दुयारा वस्तुओं की निर्मान हीतु कच्चे माल का करे जैसे की कार निर्मान के लिए आवश्यक स्टील की चाधर खरीदना विद्याले द्वारा कक्षाओं में प्रियोग हितू चौक वा डस्टर खरीदना एक कार बीशने वाली एजनसी का कार निर्मता से कार खरीदना यहां यह समझना अवशक है कि अंतीम वस्तुएं वे मद्देवर्ती वस्तुएं में भेद करते समय यह अवश्य ध्यान रखें कि उनका अंतीम प्रियोग करता कौन है यदि वे भुगता द्वारा प्रियोग के लिए खरीदी जा रही हैं या उत्पादक द्वारा पुन्जीगत निवेश के लिए तो वे अंतीम वस्तुएं हैं और यदि वे वस्तुएं उत्पादक द्वारा वस्तुएं के निरमाण में या पुनर विक्रे के लिए खरीदी जा रही हैं तो वो वस्तुएं मध्यवर्ती वस्तुएं हैं जैसा कि हमने प्राराम में ही समझा था कि जो अन्तिम वस्तुएं किसी भी अर्थ वस्ता में एक निश्ची समय में बन कर तयार होती हैं, वे या तो उभूगता वस्तुएं होती हैं या पुन्जीगर वस्तुएं. उभूगता वस्तुएं जिनमें ना सिर्फ वस्तुएं वरंद सेवाईं भी शामिल हैं, पर सुईधा की दृष्टी से इन्हें वस्तुएं ही कहायाता हैं, ये वस्तुएं टिकाव परवर्ती की हो सकती हैं, जैसे फ्रिज, कार, फरनीचर, टीवी, आदी, या गय टिकाव, जैसे दूद, फलसबजियां, कपड़े, इत्यादी, पूझी गत वस्तुएं वह वस्तुएं होती हैं, जो की टिकाव परवर्ती की हो और इन्हें उत्पादक, उत्पादन प्रक्रियां में प्रियोग हेतू, निवेश की दृष्टी से खरीता हैं, जैसे मशीन, टूल्स, आफिस फरनीचर, यातायात के लिए ट्रक, कार, इत्यादी, आईए अब हम अगली संकल्पलना पर चर्चा करें, स्टॉक वा प्रवहा, ये दोनों अवधरनाएं, राश्टी आये का आकलंग करते समय, बहुत ही महत्पूर्ण हैं, स्टॉक की परिवाशा, किसी निश्चि समय बिंदू पर मापा जाता है, जैसे 31 मार्ज 2020 को फरम के पास वस्तू की मात्रा, आज 10 वजे तक दुकान में उपलब्द वस्तू हैं, वह अर्थिक चर्च जो किसी निश्चित समय अर्धी में मापा जाते हैं, परवा कहलाते हैं, जैसे एक दिन की विक्री, एक सप्ता क उत्पादन, एक माह की आए, वर्ष 2020 की राश्टी आए, अतहा हम कह सकते हैं कि पूंजी, धन, मुद्रापूर्ती, जनसंख्या, वस्तू का स्टॉक, इत्यादी, स्टॉक के उधारन हैं, जबकि आए, वे, पूंजी निर्मान, निर्यात, आयात, ब्याज, इत्यादी, प् अब हम दूसरी संकल्पनाओं पर विचार करते हैं, जो कि अर्थ वेष्था में निवेश से संबंदित हैं, निवेश का अर्थ है, अर्थ वेष्था में उपलब्द कुल पूंजी स्टॉक में होने वाली वृध्धी, अर्थार्थ वर्ष भर में उत्पादन प्रक्रिया के दोरान पूंजी गत वस्तू में होने वाली नई पूंजी रचना निवेश कहलाती है, उधारन के तौर पर भवन निर्वान, मशीनों का निर्मान, सडक वापुलों का निर्मान, गोदाम, इतियादी, सब पूंजी निर्मान ही हैं, जिसे हम निवेश कहते हैं, निवेश वा निवल निवेश में विभाजित करते हैं, निवल निवेश बराबर सकल निवेश माइनस मुल्ले हरास, पुरानी पूंजी गत वस्तूओं जैसे पुरानी मशीन, जो की तूट फूट या लंबे समय तक प्रयोग के कारण, उत्पादन योग्ये नहीं रहे है के स्थान पर वर्तमान वर्ष में जिन नई पुंजी गत वस्तूओं का निर्मान हुआ है को परतिस्थापित कर दिया जाता है, ऐसी पुंजी गत वस्तूओं के मुल्लियों को ही, जो की तूट फूट या लंबे समय तक प्रयोग के कारण, उत्पादन योग्ये नहीं रह हैं मुल्ले हरास कहा जाता है, क्योंकि इन मशीनों वा अन्य पुंजी गत वस्तूओं को प्रानी मशीनों के बतले लगाया गया है, अतहा इन से देश की वस्तूओं और सेवाओं की उत्पादन शम्ता में कोई विर्दी नहीं होती है, अतहा निवल निवेश क्याद करने क इस मुल्ले हरास को सकल निवेश के मुल्य से घटा दिया जाता है, इससे हम उधारन से भी समझ सकते हैं, मानकी अर्थवयवस्ता में वाशिक सकल निवेश एक लाग करोड का हुआ, और उसमें से दस हजार करोड रुपे पुरानी पुंजीगत वस्तूओं की तूट-फू की जगे नई मशीन को प्रतिस्तापित करने में लग गए, तो इस तरह मुल्य हरास 10,000 करोड का हुआ, इस स्थिति में निवल निवेश क्यात करने के लिए 90,000 करोड रुपे बराबर 1,00,000 करोड माइनस 10,000 करोड अगली अवधारना जिसकी हमें राष्टी आय के लेखांक और निर्मित माल वा कच्चे माल के बच्चे वे स्टॉक को माल सूची कहते हैं, माल सूची में परिवर्तन वर्ष के आरंब के समय उपलब्द माल सूची और वर्ष के अंत में उपलब्द माल सूची के अंतर को कहायाता है, अतहा माल सूची में परिवर्तन बराबर इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि माल सूची में परिवर्तन बराबर अंतिम स्टॉक माइनस अरमभीक स्टॉक उधारन के लिए यदि वर्ष के प्रारम में किसी फर्म के पास सो रुपे का अभिक्रित स्टॉक है और वर्ष के अंत में तीन सो रुपे का अभिक्रित स्टॉक है तो स्टॉक में परिवर्तन दो सो रुपेगा होगा आएए अब हम राश्टी आए लिखांकन में उपयोग आने वाले कर वा उपदान के विश्य में चर्चा करते हैं जब हम राश्टी आए की गणना करते हैं तो उसमें सरकार को प्राप्त विभिन पकार के कर जुड़े होते हैं जैसे आयाद शुल्क वस्तुवा सेवा कर इत्यादी इन्हें अपर्टेश कर कहा जाता है सरकार ना केवल वस्तुवाव सेवाव पर कर लगाती है अपितु कुछ वस्तुवा के निर्मान को प्रोधसाहन देने के लिए उन पर आर्थिक उपदान भी देती है जिससे ऐसी वस्तुवा को बाजार में कम कीमत पर बिचा जा सके अता है सरकार को प्राप्ट वास्तविक निवल कर ग्याद करने के लिए अपर्टेश करों में से उत्पादकों को दिये गए आर्थिक उपदान घटा दिये जाते है निवल अपर्टेश कर बराबर अपर्टेश कर माइनस आर्थिक अनुदान निवल अपर्टेश कर की अफदारना का प्रयोग राष्टी आई की करना साधन लागत अत्वा बाजार कीमत पर ग्याद करने के लिए किया जाता है हम जानते हैं कि जब हम कोई वस्तू बाजार से खरीदते हैं तो उसकी कीमत में निवल अपरतिक्षकर जुड़े होते हैं अतहा साधन लागत पर ग्याद करने के लिए बाजार कीमत में से निवल अपरतिक्षकरों को घटा दिया जाता है शाधनलागत बराबर 2000 कीमत माईनस निवल परत्यक्षकर ऐसे ही करों की दो परकार के अवधारनाएं और हैं उत्पाद कर और उत्पादन कर उत्पाद कर उत्पाद की प्रतिकाई के अनुसार लगाये जाता है जैसे माना किसी वस्तू के उपर प्रती काई एक रुपे का कर लगाया गया है और उत्पादक ने 500 वस्तू का उत्पादन किया है तो उसे 500 रुपे कर का भुक्तान करना होगा और यदि उत्पादन एक हजार वस्तू का हुआ है तो कर भी उसी अनुसार एक अजार रुपय का होगा सरकार कुछ वस्तों पर आर्थिक उपदान भी देती है निवल उत्पादकर ग्यात करने के लिए उत्पादकर में से उत्पाद उपदान के मुले को घटा दिया जाता है ये तो थे उत्पादकर जो की उत्पाद की परतिकाई के अनुसार लगा जाते हैं अब यदि हम उत्पादन करकी बात करें तो ये वो कर होते हैं जो की उत्पादन से संभधित होते हैं और उत्पादन की मात्रा कम या ज्यादा होने से इन में कोई बदलाव नहीं आता जैसे भूमी आगम, स्टाम्प और रेजिस्टेशन फीस इसमें भी निवल उत्पादन कर गयाद करने के लिए उत्पादन पर दिये गए आर्थिक उबदान को घटा दिया जाता है निवल उत्पाद कर बराबर उत्पाद कर माइनस उत्पाद उबदान अब हम अर्थिवस्था में आये के वर्थिल परभा को समझेंगे आये का वर्तुल प्रभा, आये के उस चक्रिय प्रभा को कहते हैं जो कि अर्थवेवस्था के एक शेत्र से दूसरे शेत्र में निरंतर रूप से प्रभाहित होता जाता है किसी भी अर्थवेवस्था के चार शेत्र होते हैं परिवार, उत्पादक अत्वा फर्म, सरकार और वही वैपार, जो की शेश विश्व से निरियात आयात के रूप में किया जाता है। एक सरल अर्थवेवस्था में केवल परिवार और फर्म आते हैं। वैसे तो हम सभी वर्तमान में अपने असपस जिन भी आर्थी कर्थी विदियों को देखते हैं, उसमें सरकार भी सम्मलित होती है और विदेशी वैपार भी। परंतु कोई भी सरल अर्थवेवस्था सरकार और वही वैपार के बिना किस परकार कारे करती है, ये जानना समझना भी उतना ही महत्पूर्ण है। आईए देखें कि इस द्वी शित्री अर्थवेवस्था में आये का प्रभा किस परकार होता है। वस्थू और सेवाओं के उत्पादन के लिए चार परकार के उत्पादन के कारकों का प्रियोग किया जाता है। मानवशरम, भूमी, पूंजी और उध्यमवरती। कोई भी फर्म जब उत्पादन कारे करना चाहती है तो उसे इन चारों उत्पादन के साधनों की आवशक्ता होती है। और ये साधन परिवार के पास उपलब्द होते हैं। फर्म परिवारों से मानवशरम, भूमी, पूंजी और उध्यमशिल्टा लेकर उत्पादन के लिए प्रियुक्त करती है। इस परकार से साधन सेवाओं का प्रभा परिवार शेत्र से फर्म की ओर होता है। अब फर्म इन साधन सेवाओं के योगदान के लिए पारिशरमिक का बुक्तान करती है। इस साधनों के बुक्तान में मानवशरम के उत्पादन में योगदान के लिए जो पारिशरमिक दिया जाता है उसे मजदूरी वा वेतन कहते हैं। इसी प्रकार भूमी या स्थिर प्राकर्तिक संसाधन को उत्पादन में योगदान के फिलसव रूप जो पारिश्रमिक दिया जाता है वो लगान कहलाता है। पूंजी पती को पूंजी के पारिशम्रिक के रूप में ब्याज और उद्धियमी को उसके योगदान के लिए लाब दिया जाता है। इस प्रकार से आये का प्रभा फरम से परिवार की और होता है। परिवारों को जो आये फर्म से प्राप्त हुई है, उस समस्त आये को परिवार फर्म से वस्तुयमा सेवाई खरीदने के लिए खर्च कर देती है। दियान रहे, एक सरल अर्थवेस्था में हम ये भी मान कर चल रहे हैं कि परिवार दुआरा बचत नहीं की जाती है। अतहा साधन बुकतान, मजदूरी वर्वेतन, लगान या किराया, ब्याज, लाब को कहा जाता है। आये का प्रभा वापिस परिवार से फर्म की दिशा में वस्तुयमा और सेवाउं पर खर्च के रूप में हो जाता है। और इस खर्च के बदले परिवारों को फर्म से वस्तुयमा सेवाएं उभोग करने के लिए प्राप्त हो जाती है। अर्थार्थ वस्तुयमा और सेवाओं का प्रभा फर्म से परिवार की दिशा में होता है। अगली अवधी में फरम पुनहें वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करती है और उत्पादन के कारकों को परिश्मिक परदान करती है। आए के इसी चक्रिय प्रवा को जो की फरम से परिवार और परिवार से फरम की और निरंतर होता रहता है को ही आए का वर्तुर प्रवा कहते हैं। एक शेत्र से दूसरे शेत्र में परवाईत हो रही है। इसलिए जब हम राष्टी आए का मापन तीन अललग विधियों से करते हैं। तो भी तीनों विधियों से एक समान मुल्या निकल कर आता है। राश्टी आय कुम आपने की ये तीन विधियां हैं उत्पादन विधी, आय विधी, वे विधी इन विधियों की विवेशना हम अगली कक्षया में करेंगे धन्यवाद जय उत्ब एय कुम इप सक करेंगे उत्ब जिजया विधा बाश में विधी, वे विधी, वे विधी, बाशन है है, इःने भीवेदया भीवेदर आपछी sudah बंस करेंगे गएको। विधाद है सो